हेलो दोस्तों कैसे आप सब उमीद करता हूं सब ये दोस्त बढ़ी आऊंगे तो आज का अपना जो वीडियो है आज रिजनिंग की क्लास होने वाली है ठीक है रिजनिंग आज पढ़ेंगे हम रिजनिंग का क्लास रहेगा उससे पहले आपको बता दूद देख लीजे रिजनिंग किस बेस पर रहेगी इसके रिलिटेड जो भी आपको टरम दिया हुआ जो भी क्विश्शन रहेगा उसके करें जो है वह आपको बरस बजाने है ठीक है जितने भी एक्जायमस होते ओले के जिन में reasoning रहती है उस base पे यह है ठीक है चलिए तो आज का देखते हैं हम पहला question देखते हैं first question किस तरह से आता है कि first question आता है इन्हें first of all relation देखिएगा जब बात आती है numbers वाले पर ठीक है 4 का 19 के साथ देखिएगा फिर आगे 7 का हमने किसके साथ देखना है जो as it is ऐसा है ठीक है तो relation देखने में सबसे main चीज़ क्या रहती है सबसे पहले देखें square square करके देखें कि equation बनता है कि नहीं बनता अगर square से नहीं बनता cube से बनाएं ठीक है starting किससे करने है square से फिर cube से फिर उनके बीच का difference देखना है difference से ठीक है फिर आगे as it is जाएंगे ठीक है तो first of all हम पहले क्या देखते है square देखते है 4 का square कितना होता है 16 ठीक है तो कम कितने है 16 प्लस अगर हम 3 करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास आ जाएगा 19 ठीक है तो same as it is हम करके देखते है 7 के साथ तो 7 का square जो है वो कितना आएगा 49 49 प्लस 3 करते है ठीक है तो कितना बैठेगा 49 प्लस 3 52 52 किसी option में given है बिल्कुल given है option number A ठीक है option number A में आपका सही रहेगा अगर in case अगर square नहीं आते है तो cube के साथ जाके देखिए cube से नहीं होता है तो difference के साथ देखिए difference नहीं होता है तो उसके बाद additional करके ठीक है add से जहां subtract करके उस base पर रहते है बस starting हमेशा square से करने इस बात का ध्यान रखे next question देखते है next question है words के उपर है ठीक है इसमें just first of all हमें सबसे पहले करना क्या है first of all हमें ध्यान से in words को देखना है हमें ये example दिया हुए example के तोर पर हमें दो words जो है वो दिये हुए है अब हमें देखना है कि इसको same इसके जैसा जो है example के according इन में से कौन सा answer रहेगा ठीक है तो इसमें देख लीजिए d जो है d as it is अपनी जगा पर है ठीक है second number पर इसका कौन सा है इन्होंने क्या किया कि बीच के दो words जो है उनको interchange किया हुए ठीक है तो same हम इदर भी करके देख लेते हैं जे जो है ये को जे अपनी जगा पर रखते हैं ठीक है जू को क्या किया गया है third number पर कर दिया गया है इसको हम third पर ले जाते है अब व को second पर किया गया है second पर देख रहे है न M को second पे कर दिया और I को third पे कर दिया बैसे हम in को interchange कर लेते हैं और R को अपनी जगह पे रहने देते हैं ठीक है देखिए ऐसा कोई option बनता है बिल्कुल बनता है option number A ठीक है ऐसे question जो भी आएंगे words वाले सबसे पहले उनको क्या करना कि पहले उन दो का relation जो है वो देखिएगा ठीक है अगर वो relation समझ आगे आपको इन दो का अगर आपको इन दो का relation समझ आगे तो ये बालागा आगे आप आप अराम से कर लेंगे चलिए next question देखते है इसके साथ question number next क्या कहता है कि जैसे book जो है बुक कहा होती है लाइबरेरी में बैसे trees जो है वो कहा रहेंगे furniture आएगा इसके साथ fruits आएगा, shades आएगा जहां फिर forest आएगा basic common level के question है basic knowledge के पर question है तो इस तरह का question होगा उसको कैसे किया जाएगा तो देखिए books जो है वो कहा होगी library में होगी तो trees जो है वो कहा होंगे jungle में होंगे normal सी बाता furniture में तो नहीं होंगे न furniture trees का बनेगा fruits trees पे लगेंगे but trees जो है वो कहा होंगे वो होंगे forest में option number D जो हैसमें आपका सही answer रहेगा चलिए उमीद करता हूँ सभी अच्छे सा समझ आ रहे हैं question French जो है यह language है French कहां बोली जाती है France में ठीक है यह language based question है French जैसे France में बोली जाती है वैसे Dutch language जो है वो कहां बोली जाती है Sweden में, Norway में, Fizi में जा फिर Holland में ठीक है तो यह बोली जाती है Holland में option number D इसमें आपका सही रहने वाला है next question देख लेते हैं इसमें सबसे अलग number बताना है आपको ठीक है question number देखिए next 22, 18, 12 or 15 ठीक है जल्दी से इसको आपने सबसे अलग बताना है जल्दी से इनमें सबसे अलग कौन सा है basic question है ओके ओके बहुत बढ़िया कुछ common देखना है common देख लेओ कोई square से start कर लो ठीक है यह क्या किसी के square बैठ रहे है सबी नहीं बैठ रहे cube से देख लो नहीं multiple करके देख लो ठीक है उसके बाद multiple के बाद additional करके देख लो ठीक है divide करके देख लो ठीक है यह 3-4 basic basic चीज़े है जिनके base पे बैठता है ठीक है तो हम simply क्या करते है divide के base पे ले ले लेते है ठीक है 2 के साथ कर लेते है ठीक है 2 के साथ 3 के साथ देखे कोई भी term देख लीजे इनमें से एक चीज़ और द्यान रखिए ऐसे questions जो रहते है इनमें बहुत बार expectation होती है कि एक question के दो-दो answer निकल आते है ठीक है अगर हम divisible वाला method जो है अपनाए ठीक है divisible वाला अगर हम इसको 2 से divide करेंगे तो ये भी 2 से जाएगा ये भी जाएगा और जे भी जाएगा बट 15 जो है ये question बनाने बाले पर कि उसने किस तरह का जा किस base पर question बनाया हुआ है ठीक है तो चलिए इसका answer जो है book according मैं बता रहा हूँ उसमें इन्होंने 3 को लिया है 2 को नहीं लिया है ठीक है तो उसका answer इन्होंने 22 के साथ दिया हुआ है ठीक है झाज जो है झाल झाल 1 झाल 1 1 2 2